नमस्कार दोस्तों चलिए अभी एक छोटे से टूर पर चलते हैं हाला कि मुझे किसी दूसरे टूर पर जाना था लेकिन पस्नली काम है कुछ एमर्जेंसी काम आगया पंजाब में तो अभी पंजाब जाएंगे आज रात को और आगे बताऊंगा पंजाब में कहा जाएंगे चलिए आपको आगे मिलेंगे तो कि रात हो जाएगी और नच-44 है जो कभी नच-1 होता था उस पर है निकलना है देखते हैं रात को कैसा ट्राफिक मिलता है अलाकि मैं उस पर गया हूं ट्राफिक काफी रहता है उस पर कि वो अंडर कंस्ट्रक्शन है तो सारे रूट को सर्विस रोड को डाइवर्ट कर लगा है तो चलिए आगे चलते हैं मैं एक बाद इसमें पेट्रोल फिल करा लेता हूं सेफ साइड फिर आगे आपको रात को ही मिलेंगे हाईवे पे ठीक है चलिए चलते हैं चलिए दोस् को है लायट नहीं है बादा नहीं होग veil नहीं होगी आ हिए रॉच पारने यहां कुछ और उप्सåर कर लोगाइब मिलता नहींゆ L slide कि अ तो कम से कम प्रोब्लम तना हो चलिए दोस्तों स्वागत है रात की पहर में आपका रात की सफर में और हम जा रहे हैं पंजाब की और लेकिन अभी नहीं बता हूँ कहां जा रहे हैं अभी बिल्कुल हमारे फ्रंट में है नस 44 जिससे होके हम दिल्ली तो हैद्राबाद और जियाना वोडर सिंगो वोडर उसी को क्रोस करते हो है मैं तो 44 से आगे जाएंगे पंजाब की ओर चलिए चलते हैं आगे आप साथ रहे हैं हमारे चलिए दोस्तों हम आचुके है नस 44 टोवर्स पंजाब अंबाला कुरुक चेतर करनाल पानीपत चलिए आगे चलते हैं यह तो बहुत चल चल रहा है बहुत परेशान कर देगा तो दीरे दीरे आगे निकलते हैं लाइव कमेंटरी देना है यहां मुश्किल हो जाएगी थोड़ी सी तोड़ी स्पीड भी बनानी है और थोड़ा टाइट शेडूल है लंबा चलना है छोटी गाड़ी है छोटी तो क् हुआ कि कैसे आया था तो चलिए आगे चलते हैं देख रहे हो ना आप कितना इस रोड़ पर ट्रैफिक है बड़त चबदस ट्रैफिक चल रहा है इस पर अभी सिंग बोडर आया नहीं है दिल्ली हरियाना बोडर अभी आगे निकलेंगे तो चलिए अब मेल लाइन पकड़ और यह पीछे दिल्ली से बाइपास से आता है मुखरपा चोग और सीधा अंबाला और सीधा जाएगा यह कश्मीर के स्रीनगर चलिए चलते हैं इसी रोड़ पर अंबाला तक पर देखते हैं हमागे कहां चाहते हैं यह हाईवे पाथ ते निकल गए फजगे जाम मर मर गए यहां पर तो अब पतानी सिंग वोडर तक कितना जाम होगा अब क्या करें आये थे रात को यहां पर यह अंडर कर्स्ट्रक्शन हैं एक्चल में प्रोबलम इसी थोड़ी सी हो रही है यह सर्विस रोड़ पर चल रहे हैं उस मेल लाइन से फिर सर्विस रोड पर आके हम चल अब यह आगे चलते हैं देखते हैं कब तक फरी होते हैं इस जाम से लगता है कि नाम से दल्दी फरी हो जाएंगे फिर भी आगे निकलने ही कोशिश करते हैं अब ही तो मस्त चकाचक गाड़ी चल रही है अब ही तो जोड़ी है कि कि चलते हैं अब ट्राफिक नहीं मिले तो अच्छा ही है लेकिन हो कि पानी पत सिटी नजदीक लगते लगते ट्राफिक हो जाए लेकिन अभी रात के साथ सवाब आ रहा होगे तो उमीद रही है कि ट्राफिक मिलेगा लेकिन फिर भी यह तो रस्ता है स्रीनगर कश्मीर के और जाने वाला इस पे कोछ आम दिनों में भी ट्राफिक जादा रहत तोड़ी देर के लिए रुगा था यहां पर कि टोड़ा सा रैस ले लूँ गाड़ी भाग रही थी आगे सी एंजी पंप देखना है तो यहां आई यह पे खड़ा हूं रात में यह आपको सामने का यह फ्रंट का ही सीएंज दिख रहा था मैं आई नहीं रहा था लेकिन र तोड़ा भी यहीं गूंगता हूं फिर चाहिती कि यहां से आके निकलूँगा देखता हूं आगे बठाओं का मैं कहां जा रहा हूं कहां पोच्छूँगा सुबह साथ-8 बजे के करीब का नुमान है निकलने का चलिए चलते हैं आगे अब जैसे जैसे आगे परता जा रह है पीछे की तरफ रोखनी है आगे निकलेंगे चलिए चलते हैं आगे यह खड़ी अपनी छुटकी इसी में चलेंगे अब आगे चाय पी लेते हैं फिर आगे निकलते हैं मजा आ गया रोड पे गाड़ी चला के दिखाता हूं मैं आपको यह रोड कैसा दिख रहा है एब फिर दुबारा आप होटल को देखो यह है होटल अपर आगे चलते हैं गाड़ी ओक आना जाना दोलो गया रहेगा देखते हैं कि क्या होता है अब समस्चा यही हो रही है कि रात जितनी गयराती जा रही है न उतना ही ट्रेफिक पतनी क्यों बढ़ता जा रहा है अलगी जि क्या करें ट्रफिक है तो है उसको भी जेलेंगे आगे निकलेंगे बस चाई पी लेते हैं फिर चलते हैं आगे कि अगे चाई आ गई है अभी यहां से चलने का प्रोग्राम हो गया है बस पांट मिंट में यहां से निकलूँगा क्योंकि जहां पोचना है वहां पोचना है वहां पोचने वर्षे दख्या सुबह तो हो गई अच्छा भी रहेगा कि सुबह साथ आटवी तक पहुच जाएंगे रविक तुड़ा कमी मिलेगा अब वैसर भी आद तो नेक्ट जो हुगया तरड़े है इतना ट्राफिक तो मिलना नी सब्सक्राइब और यहीं कहीं से अभी हमें हाँ यही है पंजाब अर्याना बोडर अर्याना पंजाब और अनस पोटिफोर और यहीं से हमें नीचे टन लेना है कोई 100-100 मीटर से ही आगे जाएंगे फिर हम खर्ड कुराड़ी रोपड यहीं से टन लेफ्ट लेलो आप अगे चलते रहते हैं यहीं माले पुट्र अमारे आगे लगे रहेंगे हमें रस्टा तो देखही देगा नहीं यह कौन इस जगह भी या तेरी मवाले रस्ते पर शिग integer माधिया इसकी लोगेशन भी शेव कर लोगा अपने अर् लोकेशन शेयर कर दूब आपनी अपनी अगाडी हो गई मज़ा आगा बागे निकलेंगे लेखते हैं कि काहाँ पर क्या होता है अभी सिएनजी फुल हो जाए यह दरवाडा रस्ता है आगे की तरफ आगे देखेंगे स्याद आवाज के लिए ना रही हो लेकिन बहुत आवाज आ रही है बस अब यह बंदगर का बैठने की सोच रहा था मैं कि अंदेरा हो रहा बस चलता रहा हूं यह है गड़ शंकर आप सभी को नमस्कार गड़ शंकर से यह है और शारपूर की एक तशील शारपूर जो है पंजाब एक चिला डिस्ट्रिक है और हम यहां आए थे किसी काम से तो बच्चु के हैं सुबहे के साड़े च्छे के आसपास नहीं साड़े च्छे तो नहीं हो है तो चलिए चाए के वक्त मिलेंगे लेकिन सोंगा पहले थोड़ी देर फिर मिलते हैं आपको नास्ते के वक्त जो भी समय सुटेबल होगा फिर बात करते हैं और अपने का इसका क्लोज अफ करेंगे हम पोच चुके हैं बसे ज्यादा दूर तो मुझे जाना नहीं है कोई दसक किलोमेटर का सफर बचा हुआ है बस करते हैं करते हैं अपने सफर को कई आज का दिन पूरा हाट टाइट है मज़ा आ गया मज़ा आ गया मज़ा आ गया आ जाओ आम है गडशंकर और यह है पंजाब मज़ा आ गया इधर देखाओ इधर लो फोकस देच, इब है मज़ा आल मज़ा आख है आज आज आए reopen आख ँब है पूर वोग जो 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 आए पूर्ट अब जो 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 आए अब माजा आगा पूरा अब हुआ जलिए दोस्तों रात के सफर के बाद पंजाब में यासनानगरने के बाद अपना सफर के इसमाप रहते हैं तो कुछ समझ में यारा कि मैं क्या दुबाब दोर क्या ना दूँ बस वड़े मज़े लेते हैं अपने नाते हैं दोते हैं तो हैंगे क्या बज ना आएंगे पहाड़ी दा बाई बाई